जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel. आज इस वीडियो में हम लोग पारा शिक्षक के वेतनमान उनकी जो मांगे हैं वो पूरी होगी। जी हाँ दोस्तों, झारखंड पारा शिक्षक की वेतनमान की मांग जो है पूरी होगी और वे जो है सीधे सहायक शिक्षक के पद पर जो है बहाल होंगे। तो ये बातें यहाँ पर सामने निकल के आ रही है। तो इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे कि ये कैसे पॉसिबल होता हुआ नजर आ रहा है और इसमें मैं तीन महत्वपूर्ण पॉइंट को आपके समक्ष रखूंगा। ठीक है, तो आप पूरे वीडियो को अंत तक वॉच कीजिएगा और अगर आप लोग चैनल पर नए होंगे तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, खूब दिखा अनशन का असर। अनशन का जो असर अभी जो है दिन प्रतिदिन जो है चट्टानी एकता का परिचय दे रहे हैं पारा शिक्षकगण, उसी उन्हीं का नतीजा निकल के आ रहा है कि झारखंड पारा शिक्षक के वेतनमान की मांग होगी पूरी और सीधे बहाल होंगे सहायक शिक्षक के पद पर। और इसी का असर जो है अनशन का असर जो राजभवन में आए दिन जो है पारा शिक्षकगण ने अनशन जो आमरण अनशन का जो घोषणा की है उसके असर को जो है सरकार यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा जो है यहाँ पर एक्शन के मूड में है और वो लोग सोच विचार कर रहे हैं कि इसका क्या उपाय निकाला जाए। तो इस पूरे वीडियो को अंत तक वॉच कीजिएगा। इसमें हम लोग थ्री महत्वपूर्ण बातें चर्चा करेंगे जिसमें हमें ये पता करेंगे कि कैसे ये होता हुआ नजर आ रहा है। जैसा कि आपको मालूम है कि जेटेट सफल शिक्षक आमरण अनशन पर बैठे हुए हैं, इनकी एक ही मांग है, वेतनमान। आप देखेंगे वर्तमान में ये सरकार सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली लेकर आई है, जिसका विरोध में पारा शिक्षक अनशन में बैठे हुए हैं, क्योंकि इन लोगों का कहना है कि ये त्रुटिपूर्ण नियमावली है। जी हाँ, त्रुटिपूर्ण नियमावली है। पूर्व में जो 2012 में जो नियुक्ति नियमावली आपकी जो बनी थी, जिसमें जेटेट आयोजित हुई थी और उसी के तहत पर तहत जो, जो मेधा सूची के आधार पर शिक्षकों की बहाली हुई थी, तो उसी आधार पर जो है 12,000 से 20,000 पारा शिक्षक सहायक शिक्षक बने थे। तो जो 2015 से लेकर के 2019 तक बहाली प्रक्रिया चली थी, जिसकी जो है बहाली प्रक्रिया 2015 से लेकर 19 तक चली थी, जिसमें 12,000 से 18,000 हजार शिक्षक सरकारी शिक्षक बने थे। तो हमें भी उसी आधार पर हमारा भी 50% सीट आरक्षित है, तो आप हमें उसी में एडजस्ट कर दें। तो इनका ये फर्स्ट पॉइंट कहना है para teacher संघ का कि जो है 2012 में जो नियमावली नियुक्ति नियमावली आप लाए थे उसमें जेटेट आयोजित हुई थी, उसी के तहत जो है अपने मेधा सूची के आधार पर जो है जेटेट क्वालिफाइड कैंडिडेट को जो है आपने जो है सहायक शिक्षक के रूप में आसीन किया था, जिसकी संख्या जो है 12,000 से 18,000 थे और उसकी नियुक्ति प्रक्रिया जो है 2015 से लेकर 19 तक चली थी। तो उसी के तहत जो है हमें भी जो है हम जो अभी और बचे हुए हैं जेटेट पारा शिक्षक 12 से 18,000 ही हैं, 12,000 से 18,000 के बीच ही होंगे, तो हमें भी जो है डायरेक्टली हमें बहाल करें और वेतनमान जो है उसी के हिसाब उसी के आधार पर हमें दें। और उनका कहना यह भी है कि हमारे लिए जो 50% सीटें आरक्षित है, यानी 50,000 जो सीट्स प्राथमिक शिक्षक के लिए जो यहाँ पे झारखंड में वैकेंट है, तो उसमें से 50% तो para teacher लोगों के लिए जो है आरक्षित रखी गई है, रिजर्व रखी गई है, तो उसी में जो है हम लोग को एडजस्ट करा दें, हमें जो है एग्ज़ाम में एग्ज़ाम ना ले, हमें डायरेक्ट बहाल करें। तो ये इनका एक फर्स्ट पॉइंट था।
दूसरा यह है कि हमारी लगभग बारह जो है चौदह हज़ार तक ही हमारी संख्या है। इनका कहना है कि हम लोग जो है बारह से चौदह हज़ार ही होंगे संख्या में, और वर्तमान में पच्चीस हज़ार पारा शिक्षकों के लिए सीट है, मतलब अभी जो निकाली गई है इन लोगों को पारा शिक्षकों के लिए आरक्षित रखी गई है पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार पोस्ट में से पच्चीस हज़ार पारा शिक्षकों के लिए आरक्षित है। तो कुल पचास हज़ार पदों में फिफ्टी परसेंट पारा शिक्षकों के लिए आरक्षित है, यानी पच्चीस हज़ार पारा शिक्षकों के, के लिए ही बनते हैं। तो इनका कहना है कि पारा शिक्षकों के आरक्षित सीटों पर हमें नियुक्ति कर दीजिए। इनका ये सेकंड पॉइंट था। थर्ड पॉइंट इनका यह है कि यही मांगे को लेकर पारा शिक्षक राजमहल के सामने, राजमहल, राजभवन के सामने सॉरी, इन्होंने जो है धरना प्रदर्शन पर बैठे हुए हैं, आमरण अनशन पर बैठे हैं और अपनी मांगों को लगातार सरकार तक पहुंचाने का कोशिश कर रहे हैं। तो, तो इसका नतीजा ये निकल के आ रहा है कि सरकार अभी जो है बहुत ज़्यादा मूवमेंट में नजर आ रही है। इस पे जो है बहुत जल्द ही गवर्नमेंट जो है फैसला लेने वाली है। तो मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि आप सभी को, पारा शिक्षकगण को आपकी मांग जो है जायज़ है, आप सभी इसी प्रकार डटे रहें तो सरकार को अपनी बात जो है सुननी पड़ेगी, आपकी बात सुननी पड़ेगी और इसी प्रकार से जो है आपको जो है यहाँ पर बहाल की जाएगी, आपकी मांगे जो है सरकार को माननी पड़ेगी। तो ये था जो दोस्तों, ये पॉइंट मैंने आप लोगों के समक्ष रखा कि जो है para teacher किस तरह से बहाल हो सकते हैं और उनको मानदेय वेतनमान कैसे मिल सकता है सहायक शिक्षक के मान वेतनमान के रूप में। तो इसी प्रकार ये चैनल पारा शिक्षक की हक की बात करता रहेगा, क्योंकि पारा शिक्षक का त्याग इस राज्य के लिए सर्वोपरि है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।